टीम india को श्रीलंका के खिलाफ दूसरे टी मैच से पहले बड़ा झटका लगा है। बल्लेबाज और विकेटकीपर संजू सैमसन पूरी सीरीज से बाहर हो गए हैं। सैमसन चोट के चलते टीम india से बाहर हुए हैं। वानखेड़े में खेले गए पहले मैच में फील्डिंग के दौरान संजू सैमसन चोटिल हुए थे। टी सीरीज का दूसरा मुकाबला आज शाम को पुणे में खेला जाएगा। भारतीय टीम की नज़र आज का मुकाबला जीतकर सीरीज में अजय बढ़त बनाने पर होगी। ऐसे में कप्तान हार्दिक पांड्या प्लेइंग इलेवन में बड़े बदलाव कर सकते हैं, लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि सैमसन के स्थान पर किसको खिलाया जाएगा। इसके साथ ही शुभमन गिल फिर से प्लेइंग इलेवन में शामिल होंगे या फिर ऋतुराज गायकवाड़ को मौका दिया जाएगा। बता दें कि हाल ही में भारतीय कप्तान हार्दिक पांड्या ने शीर्ष क्रम पर निडर रुख अपनाने का वादा किया था। इसके लिए प्रत्येक खिलाड़ी को खुद को साबित करना होगा। टीम india के पास टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफ़ी प्रतिभावान खिलाड़ी हैं। रिपीट, टीम india के पास टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफ़ी प्रतिभावान खिलाड़ी हैं। ऋतुराज गायकवाड़ और राहुल त्रिपाठी जैसे खिलाड़ियों को मौके का इंतजार है। उम्मीद है कि शुभमन गिल और ईशान किशन फिर से पारी का आगाज करने उतर सकते हैं।